वन्दे मात्रम साथियों कैसे हैं आप सभी उमिद करते हैं आप सभी बहुती अच्छे और सवस्त होंगे और आने वाले आगामी सभी प्रिक्षाओं की तैयारी بहुती अच्छे तरिके से कर रहे होंगे तो प्यारी सात्यों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हर्याना पुलिस से रिलेटिड जितनी भी महिला कंडिडेट हैं कौन स्टेबल से रिलेटिड या SI से रिलेटिड सभी फीमेल कंडिडेट के लिए बहुती अच्छी न्यूज हैं जो फीमेल कंडिडेट हैं कौन स् को मोका मिला है, ओफिशेल नोटिस के साथ हम आप से याप पर डिसकस करते हैं, आरे साथ यो ये ओफिशेल नोटिस है जो आप सभी का फीजिकल स्क्रेनिंग टेस्ट यानि पीजिक जो चला हुआ है, फीमेल कॉंस्टेबल और फीमेल SI से रिलीटेड आप सभी को यहाँ पर क तो female constable और sub inspector related जितने भी candidate हैं किसी भी कारणवस से इस date में नहीं पहुच पाते हैं जैसे 11 से 13 और 13 तारिकों अगर किसी भी कारण से नहीं पहुच पाते हैं काफी studentों नहीं आप पूचा था सर हमारे जैसे पैर में मोचारी या कुछ दीक्कत है एक दो दिन हमें मिल या नहीं तो आप सभी के लिए HSA नहीं यहाँ पे एक बहुती अच्छा काम क्या है एक और आपको मोका दिया है अगर आप female constable से रिलेटिड है या sub inspector से रिलेटिड है 11 से 13 या 13 तारिकों आप किसी कारणवस से physical screening test में नहीं पहुच पाते हैं तो आपको यहाँ पे एक और मोका दिया गया है 14 तारिकों ठीक है 14 तारिकों आपको reporting टाइम रहेगा साड़े 7 बजे 9 बजे के बाद आपकी कोई entry नहीं रहेगी ठीक है प्रेड ग्राउंड सेक्टर 5 पंचकुला में आपकी यहाँ पे PhD होगी physical screening test होगा ठीक है तो यह बहुत बड़ी update है आप सभी के ल जो किसी भी कारणवस से इन डेट में नहीं पहुँच पाए तो आप सभी को physical के लिए HSC के द्वारा बहुती बड़ा मोका दिया गया है 14 तारिकों ठीक है 14 तारिकों ठीक है 14 तारिकों आपका यहाँ पे 12 से physical होगा ठीक है 7 बजे reporting टाइम 9 बजे के बाद आपकी यहाँ प पहुच पाए तो आप जाईए और 14 तारिकों आपका फीजिकल अच्छे से करके आईएगा ठीक है इस वीडियो में यह बड़ी अपडेट आपसे डिसकस करने थी अगर वीडियो पसंद आई हो तो अपने सात्यों तक इसे सेरे जरूर कीजिएगा ठीक है इसके बाद नेक सबी का धन्यवाद